दोस्तों, अमिताभ बच्चन की फिल्म Sooryavansham हमारी आज की बाइस्कोप की फिल्म है। बाइस्कोप में हम आपको उसी दिन रिलीज हुई किसी पुरानी फिल्म के बारे में बताते हैं, लेकिन Sooryavansham के बारे में बात करते समय लगता है कि ये फिल्म तो कभी पुरानी हुई ही नहीं और शायद कभी होगी भी नहीं। उन्नीस सौ सत्तानवे में पहली बार तमिल में बने इस फिल्म की कहानी में शरत कुमार ने लीड रोल किया। हालांकि तेलुगु में उन्नीस सौ अंठानवे में यही रोल वेंकटेशन के पास आया और उन्नीस सौ निन्यानवे में अमिताभ बच्चन ने वही किरदार करके इसके कहानी को अमर कर दिया। हालांकि इसके अगले ही साल ये कहानी कन्नड़ में भी इसी नाम से बनी, जिसमें विष्णुवर्धन ने लीड रोल किया। और फिर इसके पाँच साल बाद रवि किशन ने भी इसे भोजपुरी में बनाने की कोशिश की, फिल्म दुल्हा मिलल दिलदार। हालांकि फिल्म Sooryavansham को सेट मैक्स चैनल ने इतनी बार दिखाई है कि देश का बच्चा बच्चा इस फिल्म को जानता है। इस फिल्म के बारे में बने मीम्स ने डिजिटल दुनिया में एक रिकॉर्ड बनाया है। ऐसे में मीम्स को ट्रैक करने वाली की माने तो किसी भी हिंदी फिल्म पर इतने मीम्स नहीं बने। इस फिल्म की लीड हीरोइन सौंदर्या ने बाद में बीजेपी ज्वाइन कर ली थी और चुनाव प्रचार के दौरान हुए एक हेलीकॉप्टर हादसे में उनकी जान चली गई थी। फिल्म में उनके किरदार की डबलिंग रेखा ने की थी। वैसे तो अमिताभ बच्चन और रेखा के साथ साथ बनी आखिरी फिल्म सिलसिला मानी जाती है, लेकिन पर्दे पर लिखे नामों के हिसाब से देखें तो Sooryavansham आखिरी फिल्म है। दरअसल अमिताभ बच्चन के हीरो के रोल से मुंह तोड़ने का काम उनके करियर में Sooryavansham ने ही किया। एक युवा अभिनेत्री के सामने खुद को एक युवा किरदार में पेश करने के चक्कर में अमिताभ बच्चन को दर्शकों से इतना कुछ सुनने को मिला कि उन्होंने आगे का किरदार ठाकुर भानु प्रताप सिंह वाले गेटअप में ही जीने का फैसला कर लिया और हीरा ठाकुर वाली शख्सियत उनके जीवन से हमेशा हमेशा के लिए विदा हो गई। उन्नीस सौ निन्यानवे में अमिताभ बच्चन की चार बड़ी फिल्में Sooryavansham, लाल बादशाह, हिंदुस्तान की कसम और कोहराम रिलीज हुई। चारों फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रहे। फिल्म कोहराम के निर्देशक थे मोहुल कुमार और साल उन्नीस सौ निन्यानवे में उनके करियर का टर्निंग पॉइंट रहा। इसके बाद उनका करिश्मा लगातार कम ही होता गया।
कोहराम से ठीक पहले उन्होंने अमिताभ बच्चन को लेकर मृत्युदाता बनाई, वह भी फ्लॉप रही। लाल बादशाह ने इसके निर्देशक के सी बोकाडिया के ब्रेकअप का ऐलान किया। वह सक्रिय तो फिल्म इंडस्ट्री में 8-10 साल से रहे, लेकिन लाल बादशाह के फ्लॉप होने के ठप्पे ने बोकाडिया को भीतर से तोड़ दिया। हिंदुस्तान की कसम फिल्म से मशहूर स्टंट निर्देशक वीरू देवगन फिल्म निर्देशक बने थे। फिल्म में अजय देवगन भी थे, लेकिन फिल्म नहीं चली। वीरू देवगन ने इसके बाद दूसरी कोई फिल्म निर्देशित भी नहीं की। फिल्म Sooryavansham के निर्देशक यूवीवी सत्यनारायण तेलुगु सिनेमा के मशहूर निर्देशक रहे, लेकिन उन्होंने भी इस फिल्म के बाद दूसरी कोई हिंदी फिल्म निर्देशित करने की हिम्मत नहीं दिखाई। हालांकि फिल्म Sooryavansham की कहानी एक ठाकुर परिवार की कहानी है, जिसका मुखिया भानु प्रताप सिंह है। भानु प्रताप सिंह अपने तीन बेटे और एक बेटी के साथ इलाके का भी मुखिया बनकर रह रहा है। भानु प्रताप के दो बेटे तो पढ़ लिख कर कुछ बन गया, लेकिन तीसरा बेटा हीरा ठाकुर शुरू से नटखट रहा। स्कूल के दिनों में जिस लड़कियों से प्रेम किया वह उसके पगलेट समझकर छोड़ गई। घर में वह सारा काम नौकरों वाला करता है। बाप उसे झिकरने के जैसे मौके ढूंढता रहता है। हालांकि राधा उसकी जिंदगी में नई रोशनी बनकर आती है। हालांकि खुद आईएएस बनती है और हीरा को बड़ा कारोबारी बनाने में मदद करती है। दोनों का बेटा अपने बाबा से मिलने जुलने लगता है। वह बाप बेटे के बीच की दीवार करीब करीब गिरा भी देता है कि भानु प्रताप के खाने में मौजूद जहर के चलते वह मृत्युशैया पर पहुंच जाता है। हालांकि फिल्म में भानु प्रताप सिंह के रोल के लिए अमिताभ बच्चन को खूब तालियां मिली और हीरा ठाकुर के रोल के लिए उतना ही गालियां। दरअसल सत्तावन साल के अमिताभ बच्चन को अपने से आधी उम्र के बंगाली फिल्मों की अभिनेत्री रचना बनर्जी के साथ मस्ती के दृश्य लोगों को हजम नहीं हुआ। यह बात खुद अमिताभ बच्चन को भी समझ आई और तभी इसके बाद ऐसे कोई फिल्म भी अपने करियर में उन्होंने नहीं की जिससे उन्होंने अपनी उम्र से आधी की किसी हीरोइन के साथ रोमांस करना हो। हालांकि अमिताभ बच्चन ने इसके बाद सीधे फिल्म मोहब्बतें से अपना ट्रैक बदला और उसी साल वह अपनी पहचान देने वाले शो कौन बनेगा करोड़पति में भी नजर आए। हालांकि अमिताभ बच्चन की उन दिनों तमाम फिल्मों एक के बाद एक फ्लॉप हो रही थी। यहाँ तक कि हिंदी सिनेमा की कोई हीरोइन फिल्म Sooryavansham में काम करने को तैयार नहीं हुई।
ठाकुर भानु प्रताप शाह की पत्नी शारदा वाला रोल पहले शेफाली शाह को ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने भी फिल्म ठुकरा दी। इसी तरह रचना बनर्जी वाला किरदार उस वक्त पूजा पात्र को ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने ऐसा ही किरदार अनिल कपूर की फिल्म विरासत में कर रखा था। सो वह ये बहाना बनाकर बच निकली कि उन्हें एक जैसा रोल रिपीट नहीं करना है। फिल्म में पहले हीरा ठाकुर के रोल के लिए अभिषेक बच्चन को भी लेने की बात चली थी, लेकिन उन दिनों वह अपनी प्रस्तावित डेब्यू फिल्म आखिरी मुगल की तैयारी में लगे थे और अमिताभ नहीं चाहते थे कि उनकी शुरुआत सोलो फिल्म से हो। बाद में वह जेपी दत्ता की फिल्म रिफ्यूजी से बड़े पर्दे पर उतरे, हालांकि उनकी भी ये फिल्म फ्लॉप रही। फिल्म में हीरा ठाकुर के साथ राधा का रोल करने वाली सुरोदा ने फिल्म की शूटिंग के दौरान हिंदी सीखने की खूब कोशिश की, लेकिन डबिंग के वक्त अमिताभ बच्चन को उनकी हिंदी ठीक नहीं लगी। इसी के बाद फिल्म में रेखा की एंट्री बतौर डबिंग आर्टिस्ट हुई और उन्होंने राधा के किरदार के सारे संवाद डबल किए। इस बारे में फिल्म रिलीज होने तक कभी कोई जानकारी बाहर नहीं आने दी गई। हालांकि फिल्म में रेखा के काम का पता चला लोगों को फिल्म के रिलीज होने के बाद ही चला। शाहिद कपूर की मां नीलिमा आजिम ने भी काम किया है और उनको दूसरे पति राजेश खट्टर भी इस फिल्म में मौजूद है। दोनों फिल्म में पति पत्नी के किरदार में ही नजर आए हैं। करीब सात करोड़ रुपए की लागत से बनी Sooryavansham ने रिलीज के वक्त ओपनिंग तो ठीक ठाक ली थी, लेकिन फिल्म पहले हफ्ते में ही फ्लॉप घोषित हो गई। ज़्यादातर सिनेमा घरों में इस फिल्म के अगले ही हफ्ते फिल्म बीबी नंबर वन रिलीज हो गई। इस फिल्म में भी अमिताभ बच्चन ने स्पेशल अपीयरेंस दिया है। साल 1999 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तीनों फिल्म में सलमान खान की रही थी। पहले नंबर वन पर थी हम साथ साथ है, दूसरे पर बीबी नंबर वन और तीसरे नंबर पर रही थी फिल्म हम दिल दे चुके सनम। Sooryavansham ने बाद में डिजिटल राइटर्स वगैरह से फिल्म की रकम की भरपाई की और इसके निर्माता को घाटे से बचा लिया। तो दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और नीचे लाल बटन को दबा के इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिए।